चलो जी, इस तरह के पैकेट तो आते ही रहते हैं, तो क्या इसको फेंक देते हैं? मैं तो बिल्कुल नहीं फेंकती हूँ भैया, इकट्ठा करके ही रखती हूँ। तो जैसा कि मेरे पास इस टाइम टू हो गए हैं, तो यहाँ पे मैं दोनों को ले ले रही हूँ। अब इसका हम कुछ कर लेते हैं अपने किचन के लिए। तो बहुत ही बेस्ट ऑर्गेनाइज़र बनाने वाली हूँ इन चीज़ों से, जिनके पास किचन में बिल्कुल भी स्पेस नहीं है एंड उनके किचन में स्टैंड वगैरह कुछ भी नहीं है और वो अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके नहीं रख पा रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, आप इसका यूज कर सकते हैं। तो भाई चलो इसको हम चिपका लेते हैं। तो बस वही हो गया है, जब तक ये चल रहा है तब तक इसका यूज करो, नहीं तो फेंको, दूसरा बनाओ। तो इसमें क्या जाता है, हमारा बिल्कुल भी पैसा तो जा नहीं रहा है, एकदम से फ्री में बन रहा है, तो क्यों ना हम इसको यूज करें। जब तक हम इसको संभाल पा रहे हैं, इसका यूज कर पा रहे हैं, तब तक करेंगे, नहीं तो नेक्स्ट जब आएगा तब उसका यूज करके इसी तरह से हम जो है अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके रखते रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है फेविकोल का हेल्प लिया हुआ है। अगर आपको थोड़ी सी जल्दी चाहिए तो आप ग्लू गन का हेल्प ले सकती हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से चिपका लूँगी। तो चलिए इसको मैं लगा दे रही हूँ, चिपका लूँगी अच्छे से, और जब ये सूख जाएगा तब इसके आगे मैं आप लोगों को बताऊँगी। तो यहाँ पे मैं फेविकोल को अच्छे से लगा ले रही हूँ। तो इस तरीके से लगाने के बाद ना दोनों साइड लगा लूँगी, उसके बाद एक दूसरे में ज्वाइन कर दूँगी। तो इससे क्या होगा, थोड़ा सा चौड़ा हो जाएगा। आप सिंगल का भी यूज कर सकते हैं, अगर आपके पास डबल नहीं है तो आपके पास अगर सिंगल है तो आप उसी का यूज कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से यूज करना है, जैसा कि हम यहाँ पे डबल का कर रहे हैं वही आप सिंगल का कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए इसको अच्छे से चिपका लेते हैं और इसे छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए सूखने के लिए। तो यहाँ पे सूख चुका था, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया हुआ है स्केल। स्केल से यहाँ पे मैं निशान लगा दूँगी। तो यहाँ पे हमें निशान जो है अच्छे से सीधी लाइन में बना लेने हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे एक एक इंच की दूरी पे टू लाइन करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे इस तरीके से मिलाते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जैसा कि यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को कम समझ में आ रहा होगा, तो चलिए सेम इसी तरह से हम निशान को लगा लेते हैं, उसके बाद कट कर लेते हैं, फिर आपको दिखा रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे फाइनल में जो है निशान लगा लिया हुआ है, अब इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गरीबी में हो गया है आटा गीला। मेरा ये जो टूल था, कटर था, ये बिल्कुल टूट चुका है, लेकिन मैं इसको बिल्कुल भी फेंक नहीं रही हूँ भाई। इसका तो हम यूज करके ही मानेंगे, जितना पैसे का ली हूँ उतना तो वसूल कर ही लूँगी। तो ये बहुत ही ईजी तरीके से कट भी जाता है। तो चलिए इस तरीके से हम कट कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे मैं थ्री लाइन बनाई हूँ, मुझे तीन कट चाहिए, तो तीनों को मैं कट कर ले रही हूँ।
तो यहाँ पे जैसे मैंने एक करा हुआ है, सेम इसी प्रोसेस में हमें तीनों की कटिंग कर लेनी है और जो मैंने यहाँ पे ज्वाइन करा हुआ है उसको भी कट करके निकाल देने हैं। तो यहाँ पे फाइनल में हमारा कट हो चुका है। अब इसको यूज करेंगे हम थाली को ऑर्गेनाइज करने के लिए। जैसे कि हमारी जो थालियाँ इधर उधर फैली रहती हैं, आप इस तरह से स्टैंड की तरह उसको यूज कर सकते हैं अपने किचन में। बहुत ही बेस्ट है दोस्तों, आप ट्राई ज़रूर करिएगा। इसमें आप छोटे-छोटे प्लेट्स वगैरह भी लगा सकते हैं, बहुत ही बेस्ट है। तो ये ट्रिक ट्राई ज़रूर कर लीजिएगा। सो इसी तरह से हमारे पास और भी जो बॉक्सेस हैं उसका भी यूज कर लेते हैं। फिलहाल चलिए एक चीज़ और करके दिखा दे रहे हैं। तो ये हमारे पास स्वीट्स बॉक्स है, इसको भी हम क्या करेंगे, गिलास रखने के लिए ऑर्गेनाइज करेंगे। तो यहाँ पे मैं ग्लास के हिसाब से ही कट करूँगी। तो यहाँ पे मैं ग्लास रख ले रही हूँ, इसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे निशान बना लूँगी, उसके बाद कर लूँगी कटिंग। तो चलिए सेम इसी तरह से हमें कर लेना है। तो आपको क्या दिखाना आप लोग समझ ही गए होंगे। तो चलिए हम जब तक इसकी कटिंग कर लेते हैं तब तक आप लोग हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और अच्छा लगा होगा तो आगे भी शेयर कर दीजिए भाई, दूसरों को भी हेल्प हो जाए। ज़रूरी नहीं है कि आपका किचन जो है मॉडुलर है तो आगे वाले का भी हो, ऐसा कुछ नहीं है। सबका अलग-अलग किचन होता है, किसी का किचन बहुत बड़ा होता है, किसी का बहुत छोटा होता है जिसमें बिल्कुल भी स्पेस नहीं होता है। वो समझ नहीं पाते हैं कि हम कहाँ खाना बनाएं, कहाँ पे अपने सामान को रखें। तो चलिए यहाँ पे निशान लग चुका है, इसकी कटिंग इसी तरह से कर लेते हैं जैसा कि मैंने यहाँ पे ये कट करा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने टोटल चार बनाया हुआ है। तो चार बनाने के बाद अब मेरी यहाँ पे बहुत अच्छे से हो चुकी है। तो चलिए जितने भी ग्लास होते हैं जिनको हम जल्दी यूज नहीं करते हैं उनको इस तरह से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं या यूज भी करते हैं तो भी रख सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारे ग्लास जो हैं बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे, इस पर धूल मिट्टी अंदर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो आप इस तरीके से ढेरों ग्लास एक ऊपर एक लगाते जाएंगे, आपका ग्लास जो है बिल्कुल ऑर्गेनाइज रहेगा, इधर उधर गिरेगा नहीं, खन खन की आवाज़ भी नहीं आएगी, साथ ही साथ एक जगह सुरक्षित भी पड़ा रहेगा। तो इस तरह से आप बॉक्सेस का यूज कर सकते हैं दोस्तों। मैंने पहले से आपसे कहा था कि इसमें बिल्कुल भी आपका पैसा जाने वाला नहीं है, आप इसको तब तक यूज करिए जब तक ये चल रहा है, नहीं तो आपके पास तो और भी चीज़ें आती रहती हैं। फिलहाल मैंने जो आगे का चिपकाया हुआ था वो खुल गया था, उसको आप लोग ध्यान मत दीजिएगा, उसको भी मैं फिर से इस तरह से चिपका लूँगी अच्छे से। तो आज का हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, अच्छा लगा होगा तो ये भी बताना एंड कहाँ से देख रहे हैं मेरा वीडियो और आपको हमारे tips कैसे लगते हैं साथ में ये भी बताना। सो दोस्तों मिलती हूँ आप लोगों से नए वीडियो में नए नए हैक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। एंड इस तरह से प्यारे प्यारे जुगाड़ करते रहिए एकदम से फ्री में और ढेरों पैसे बचाते रहिए। सो चलिए बाय बाय।